नमस्कार सभी साथियों को। छोटा सा प्रसंग महाभारत का, उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगेगा और एक अच्छी प्रेरणा मिलेगी। <clears throat> महाभारत के बारे में आप सभी को पता है, कुरुक्षेत्र युद्ध भूमि रही है महाभारत की। जब महाभारत का युद्ध निश्चित होता है तो भगवान श्री कृष्ण से सहायता मांगने के लिए दुर्योधन और अर्जुन जाते हैं। भगवान श्री कृष्ण विश्राम कर रहे होते हैं तो दुर्योधन जैसे ही जाता है तो वह भगवान श्री कृष्ण के मस्तिष्क के पास जाकर खड़े हो जाता है और उसके तुरंत बाद अर्जुन जाता है तो वह भगवान श्री कृष्ण को जब विश्राम करते हुए देखता है तो भगवान के चरणों में बैठ जाता है। जैसे ही भगवान कृष्ण की आंख खुलती है तो वह अपने सामने अर्जुन को पाते हैं और तुरंत कहते हैं, ए पार्थ, तुम कब आए? <clears throat> इतना सुनने की देर है, जो दुर्योधन था वो क्रोधित हो उठता है और एकदम कहता है, हे वासुदेव, पहले मैं आया था, अर्जुन तो बाद में आया है। तो इतना दुर्योधन को वो शांत करवाते हैं और कहते हैं, आप दोनों मेरे पास क्यों आए हैं? तो दुर्योधन कहता है, आपको पता है वासुदेव, महाभारत का युद्ध निश्चित हो चुका है, हमें अब आपकी सहायता की जरूरत है। परंतु उससे पहले वासुदेव जी कहते हैं, महाभारत का युद्ध तो निश्चित हो चुका है, परंतु जिस तरफ भी मैं जाऊंगा, यानी कि जिस तरफ भी जो भी मुझे लेना चाहेगा, मेरी एक ही शर्त है, मेरी एक ही शर्त है, मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा। यह सुनकर दुर्योधन असमंजस में पड़ जाता है और सोचने लगता है, भाई वासुदेव को लेकर मैं क्या करूं जब ये मेरी मदद ही नहीं करेंगे, मेरी सहायता ही नहीं करेंगे। तो वासुदेव जी दो ऑप्शन देते हैं भी एक तरफ मैं स्वयं हूँ और एक तरफ लाखों की संख्या में नारायणी सेना, बता दुर्योधन तुम्हें क्या चाहिए। तो दुर्योधन सोचता है, भाई जब वासुदेव कह रहे हैं कि मैं जिस तरफ जाऊंगा मैं शस्त्र नहीं उठाऊंगा, तो मैं वासुदेव को लेकर क्या करूं, क्योंकि दुर्योधन अज्ञानी था, मूर्ख था, वह परमात्मा के स्वरूप को नहीं पहचानता था। तो उन्होंने कहा कि मैं तो लाखों की संख्या में नारायणी सेना लूंगा। यह सुनकर जब वो दुर्योधन कहता है मुझे तो लाखों की संख्या में नारायणी सेना दे दो, तो भगवान श्री श्री कृष्ण कहते हैं, जा दुर्योधन तेरा कल्याण हो। तो दुर्योधन बड़ा खुश होकर वहां से चला जाता है। तो उसके बाद भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हे अर्जुन, हे अर्जुन, हार निश्चित है तेरी, सदा रहेगा उदास, माखन दुर्योधन ले गया, केवल छाछ बची तेरे पास। कि लाख सेना तो दुर्योधन ले गया, अब तो तेरे सामने मैं खड़ा हूं और मैं शस्त्र भी नहीं उठाऊंगा। तो इसका प्रत्युत्तर देते हुए अर्जुन कहते हैं भगवान श्री कृष्ण से, हे प्रभु, जीत निश्चित है मेरी, दास नहीं हो सकता उदास, माखन लेकर क्या करूं जब माखन चोर है मेरे पास, माखन चोर है मेरे पास। तो कहने का भाव है, अगर आपका ईश्वर पर विश्वास है, अटूट विश्वास है, तो आपकी जीत निश्चित है, आपको हराने वाला कोई नहीं है, आपकी प्रार्थना सुनी जाएगी। तो ईश्वर पर विश्वास रखिए, आप जीवन में ज़रूर कामयाब होंगे। धन्यवाद। मैं उम्मीद करता हूँ इस छोटे से प्रसंग से आपको बहुत प्रेरणा मिली होगी। धन्यवाद।